Hello friends, welcome back to XorRtiCaGaming. आज का इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Germany women versus France women के बीच में जो टी ट्वेंटी सीरीज़ चल रहा है, इसका थर्ड मैच और अपकमिंग जो चार और पाँच नंबर मैच है कल और परसों, दोनों तीन दिन लगभग मैच है। तो तीनों मैचों का जो ग्रैंड लीग का जो प्लेयर्स है, जीएल का प्लेयर, स्मॉल लीग पे बहुत ही कॉमन टीम जा रहा है, तो स्मॉल लीग का बात मैं नहीं करूंगा, बट ग्रैंड लीग का जो टिप्स यहाँ पे होगा ना, मैं यहाँ पे आपको ग्रैंड लीग का टिप्स देने वाला हूँ इस वीडियो में। छोटा सा वीडियो बनाऊंगा, ज़्यादा नहीं होगा क्योंकि स्मॉल आज सबको स्कोर कार्ड पता चल गया है, तो स्मॉल लीग के बारे में कुछ नहीं, बट कुछ हिडन प्लेयर्स हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग पे ट्राई करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रिस्क नहीं लोगे तो ग्रैंड लीग नहीं जीत सकते हो। तो ग्रैंड लीग के लिए मैं ये वीडियो स्पेशली बना रहा हूँ। तो चलिए बात करते हैं दोनों टीम के बारे में। उसके पहले देखिए, अगर स्मॉल लीग का टीम है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में हम लोग का टेलीग्राम चैनल का लिंक है XorRtiCa Gaming का, आप at the rate XorRtiCa Gaming Telegram में सर्च करके भी यहाँ पे ज्वाइन हो सकता हो। ज्वाइन हो जाना, क्योंकि मेरा फाइनल जो टीम होगा स्मॉल लीग के लिए ये आफ्टर लाइन अप टेलीग्राम पे ही आएगा। और यहाँ पे मैं क्या दिखाऊंगा, यहाँ पे मैं दिखाऊंगा ग्रैंड लीग का प्लेयर्स इन वीडियो। बात करते हैं सबसे पहले, तो चलिए बात करते हैं पहले फ्रांस वुमेन का। फ्रांस वुमेन में जो बड़े खिलाड़ी है ना, वो एक्चुअली है जे किंग, ई ब्रेलिवेट और सी ब्रिटची। ये जो तीन प्लेयर है, ये तीन प्लेयर बहुत बड़े खिलाड़ी है। तो आज क्या हुआ ना, ये तीन प्लेयर सीनियर प्लेयर है, बट इन तीन सीनियर प्लेयर में ओनली सी ब्रेटची यहाँ पे बॉल बॉलिंग किया और इनको दो विकेट एक विकेट करके मिल भी गया, बट ये दोनों ने बॉलिंग नहीं किया। ये दोनों अगर बॉलिंग करना स्टार्ट करेंगे ना तो इनका चार ओवर का बॉलिंग पे दो से तीन विकेट ले सकती है। ये दोनों बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। इवन फ्रांस वुमेन आज 50-50 रन पे ऑल आउट हो गया। अगर ये दोनों खिलाड़ी अपना बैटिंग अपना बॉलिंग पहले करते हैं ना, या फिर अपना रोल जो है, ये सीनियर प्लेयर्स है, इनका इंटरनेशनल टी ट्वेंटी में ऑलरेडी इनका तीन चार विकेट का हॉल, पाँच विकेट, इनका तो पाँच विकेट का हॉल है, ठीक है, और साथ ही साथ फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी रन का भी इनका इनिंग्स है, ठीक है। तो ये दोनों भी खिलाड़ी ना आज ना ही कुछ नहीं किया, ये अपने आप को बचा के रखा है लास्ट के मैचेस के लिए। तो आज जूनियर प्लेयर्स को इन लोगों ने मौका दिया है, टीम में तो था बट किया कुछ नहीं। ये ब्रेलिवेट जो भाई भाई जो चार ओवर में पाँच विकेट लेना और साथ में सिक्सटी सेवेंटी रन करने का क्षमता रखती है, वो खिलाड़ी बैटिंग करने आ जाइए सात नंबर पे, ठीक है। तो ये वाला ग्रैंड लीग का पिक आपको हो गया। मैं क्या ही बोलूँ, मतलब ये जो <laughs> एसोसिएट कंट्रीज़ का जो T twenty women T twenty है ना, तो यहाँ पर चलते रहते हैं ये सब। तो ये तीन खिलाड़ी को आप ट्राई करना जीएल के लिए, हर मैच पे इनको ट्राई करना, क्योंकि किसी भी एक मैच पे, जो मैच पे ये खिलाड़ी फॉर्म पे होगा ना, उस मैच पे ये इनको कोई ले नहीं रहा है। ये देखो आपको सिलेक्शन दिखा रहा हूँ, ये ब्रेलिवेट का सिलेक्शन परसेंटेज टेन परसेंट, इतना बड़े खिलाड़ी है, ये कैप्टन रह चुका है फ्रांस का, और फ्रांस वुमेन इतना कमजोर टीम है नहीं, ठीक है, मैं आपको ट्रस्ट मी, इतना कमजोर टीम है नहीं। अगर ऐसे जूनियर प्लेयर्स को खिलाते रहेंगे तो ये कहानी होगा, बट अगर senior players like E ब्रेलिवेट, पी मैकगोवन, उसके बाद टी ग्राहम, ब्रेटची, ये ये सारे प्लेयर्स अगर अपना फॉर्म पे वापस आया ना तो ये फ्रांस वुमेन टीम इतना ख़राब टीम नहीं है जो आज इतनी बुरी तरह से इन लोगों ने हार मान लिया। तो ये इनका ग्रैंड लीग का चॉइस है। बाकी ग्रैंड लीग में आप यहाँ पे एम वॉल्यू को भी ट्राई कर सकते हो, ये भी अच्छी बॉलर है, ठीक है। आपको एक दो विकेट बट ओपनिंग पे बॉलिंग कर रहा है तो विकेट मिलने का चांसेस थोड़ा सा कम हो रहा है। तो ये गया अब मेरा थोड़ा सा जर्मनी वुमेन का जो, सॉरी फ्रांस वुमेन का जो पंट प्लेयर्स है उनके बारे में। अब मैं बात करूँगा जर्मनी वुमेन का, जो टीम एक्चुअल में जीएल का प्लेयर से भरे हुए हैं। मेट्स अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो एक लाइक कर दो, क्योंकि आपका लाइक he मेरा मोटिवेशन है। साथ ही साथ आप अगर Dream11 में नहीं खेलना चाहते हो तो फुल टॉस बोल के Fantasy Application है जिसपे हम लोग XorRtiCa Gaming का मेंबर्स बहुत सारे मैचेस खेलते रहते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको जो डोमेस्टिक का मैचेस है ना, लाइक टी टेन हो गया, वुमेन मैच हो गया, ये खेल के यहाँ पे स्मॉल लीग खेल के ज़्यादा फ़ायदा है। और जो टफ मैचेस है जैसे इंग्लैंड वर्सेस पाकिस्तान हो गया, आईपीएल हो गया, लाइक सीपीएल हो गया, इस पे दस पंद्रह बीस हज़ार का कंफर्म लीग यहाँ पे आता है। तो विन करना Dream11 से आसान ही है यार। Dream11 में आप टेन थाउजेंड रुपीज़ विन करो और फुल टॉस में टेन थाउजेंड रुपीज़ विन करो, बात सेम ही है। Profit is always profit, but full toss में आपको चांसेस ज़्यादा होता है, विन करना आसान होता है। तो फुल टॉस में आपको हाई कॉम्पिटिटिव मैच पे एसएल और मिनी जीएल मैं तो रिकमेंड आपको करूँगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे एंड चैनल पे भी मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाना, फाइनल टीम मैं टेलीग्राम पे ही प्रोवाइड करूँगा। और उसके बाद आता हूँ मैं जर्मनी वुमेन का मैच के बारे में। जर्मनी वुमेन का देखिए, देखिए अभी जर्मनी वुमेन का मैं क्या बता रहा हूँ, देखिए स्मॉल लीग का पिक्स तो सबको पता चल गया, बट ग्रैंड लीग पे जो दो बहुत बड़ी पिक है ना वो है इन अन्ना बेरुइच, एम बेर्सफोर्ड, दोनों के दोनों बहुत अच्छी बॉलर है, ठीक है। अभी इन्होंने बॉलिंग ना करके बे मेइस लोच को देखिए बॉलिंग कराया, लोच पार्ट टाइम बॉलिंग है, एक्चुअल में जूनियर प्लेयर है, बट एक्चुअली ये दो खिलाड़ी होता है सीनियर प्लेयर्स। मैं यहाँ पे याद रखिए, ये मैं स्मॉल लीग के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं ग्रैंड लीग के लिए बोल रहा हूँ। और इन लोगों को आपको कहाँ पे ट्राई करना पड़ेगा, ग्रैंड लीग पे, ठीक है। बेरुइच, बेर्सफोर्ड दोनों के दोनों बहुत अच्छी खिलाड़ी है, अच्छी बॉलर है। अगर दोनों बॉलिंग में आ जाएंगे, जैसे आज सेकेंड मैच पे डबल पहले मैच पे बॉलिंग ही नहीं किया, सेकेंड मैच मैच पे उन्होंने बॉलिंग कर गया और तीन चार विकेट लेके चली गई। ये दोनों भी ऐसा है, इन दोनों को अगर बॉलिंग का मौका मिल जाएगा तीन चार विकेट कोई भी ले सकती है, ठीक है। तो इन दोनों बहुत अच्छी आपका जीएल पिक होगा। साथ में जो मैकन्ना मैकन्मा जो है, ठीक है, इनका स्पेलिंग प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है क्योंकि हैबिचुएटेड तो हूँ नहीं, ठीक है, बट ये भी एक अच्छी बॉलर है, तो आपको ये याद रखना पड़ेगा। उसके बाद देखिए आज डोबलपुर, हीली और यहाँ पे फ्रॉनमेयर, ये भी तो बहुत अच्छी आ, मतलब ये सारे बहुत अच्छी पिक है, ठीक है। ये सारे का सारे प्लेयर्स बॉलिंग बैटिंग करना जानते हैं। इनमें से संदरगनी जो है इनको आप ऑलराउंडर सेक्शन में आप थोड़ा सा इग्नोर कर सकते हो। देखिए विकेट कीपर है मेनली, बॉलिंग ज़्यादा तक नहीं करती है, ठीक है। आज पहला मैच पे दो विकेट लेके गई है, वो अलग बात है, इनको विकेट लग पे भी मिल गया, ठीक है। लास्ट ओवर में बॉलिंग करना आगे मेडन लेके गया, चलो प्लेयर तो अच्छी है। ये पहली प्लेयर है वुमेंस पे जर्मनी वुमेन का जिन्होंने E C S T twenty with boys खेला था, वो वो जस्ट विकेट कीपिंग किया था, ठीक है। बट मुझे लगता नहीं है ये अगर विकेट कीपर से ऑलराउंडर सेक्शन में आ गया तो मुझे चॉइस करने का कोई ज़रूरत है। यहाँ पे डोबलपुर, हीली और फ्रॉनमेयर, फ्रॉनमेयर एक बहुत अच्छी पिक है। फ्रॉनमेयर ये पहले जो जर्मनी टीम होता है ना उसके हिसाब से ये बंदी ये ओपन भी करती थी एंड साथ में बॉलिंग भी करती थी। आज इन्होंने इनको ओपन में नहीं भेजा है, बट ये ओपन प्लस बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, विकेट टेकिंग कैपेबिलिटी इनके पास है। तो आप जीएल में ऑब्वियसली इनको ट्राई करना मिस मत करना। इनको जीएल में तो ऑब्वियस ट्राई है ये, मतलब मिस करने का कोई सवाल ही नहीं उठता है, ठीक है। उसके बाद सी गॉफ आपको पता है सबसे अच्छा खिलाड़ी है, ठीक है, कैप्टन है, तो इनको तो आप लो ही लोगे। साथ ही साथ मैं और एक प्लेयर को बोलूँगा जी रोनल्ड्स। जी जी रोनल्ड्स के ऊपर लोगों का नज़र थोड़ा सा कम जा रहा है, बट ये जो जी रोनल्ड्स है ना ये बहुत अच्छी बैट्सवुमैन तो है ही, साथ ही साथ एक दो ओवर का बॉलिंग भी ये कर सकती है। मुझे अभी भी याद है मैं लास्ट सीजन में जब जर्मनी वुमेन का ग्रैंड लीग जीता था, मेरा कैप्टन थी कौन पता है? मेरा कैप्टन था यहाँ पे फ्रॉनमेयर। फ्रॉनमेयर मेरा कैप्टन था और वाइस कैप्टन था मेरा जे रोनल्ड्स। येस, आप लोग सही सुन रहे हो, गॉफ या फिर डोबलपुर, हीली तो न्यू है, ठीक है, हीली तो अभी इसी साल कुछ ही दिन पहले खेलना स्टार्ट किया, हीली एक्चुअल में न्यू प्लेयर्स है, ठीक है। बट डोबलपुर वो होते हुए, ये लोग होते हुए भी मैं कैप्टन बनाया था फ्रॉनमेयर को, वाइस कैप्टन बनाया था रोनाल्ड्स को, और ये जोड़ी मुझे ग्रैंड लीग दे के गया था, ठीक है, क्योंकि ये जोड़ी बहुत शानदार जोड़ी है। अगर अपना फॉर्म पे वापस आए ना तो ये दोनों कभी भी कुछ भी कर सकता है। अगर बॉलिंग पे मौका मिलेगा दो तीन विकेट लेना कोई बड़ी बात नहीं है। तो जील के लिए ये सारे से सारे आपका ऑब्वियस एक पिक है। बाकी मैं एक बार आई पूरा यही हो गया जीएल का पिक्स आपको मैं दिखा चुका हूँ। फिर भी मैं अभी तक जो जो इम्पोर्टेंट जीएल का पिक बोला हूँ उनको मैं एक बार टोटली ये करके मैं दिखा देता हूँ। तो जीएल पिक में देखिए जो मैं प्रेशराइज कर रहा हूँ, जो जीएल में आपको ट्राई करना चाहिए, वो है ये सात खिलाड़ी। ये सात खिलाड़ी आपके लिए जीएल का एक बहुत अच्छी पिक है। अब चलते हैं थोड़ा सा बात कर लेते हैं तो स्मॉल लीग पे आपको क्या टीम यहाँ पे रहना चाहिए, उस टीम टीम के ऊपर बात करते हैं। देखिए सिलेक्शन परसेंटेज है, सिलेक्शन परसेंटेज के साथ ही जाना यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा रहेगा। फ्रांस वुमेन का विकेट कीपर ले लिया, गॉफ, जेकिंग और ब्रोदिन ले लिया। ब्रोदिन ने आज बॉल किया है, बट मेरे हिसाब से ब्रोदिन से अच्छा चॉइस यहाँ पे मेरे पास तो जे रोनाल्ड्स है। मैं जे रोनाल्ड्स को लेकर स्मॉल लीग पे जाऊँगा, ये मेरे लिए रिस्क है, ठीक है। आप यहाँ पे ब्रोदिन को ऑब्वियसली ले सकते हो। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन पे कौन है, जबलपुर, हिली, और मैं यहाँ पे लेना लेना चाहूँगा फॉर्नमेयर, और रिस्क लेके मैं ले रहा हूँ ई वायलेट को, ठीक है। इनको मैं रिस्क ले रहा हूँ। आप अगर कभी रिस्क लेना नहीं चाहते हो तो संदरगानी के साथ आप जा सकते हो, ठीक है। अगर रिस्क लेना है तो आप फॉर्मेयर के साथ भी जा सकते हो, तो संदरगानी भी एक अच्छा चॉइस है। तो स्मॉल लीग के लिए अभी तो सही है, बाद में आप ये चेंजेस कर सकते हो जो मैं एग्जैक्टली बोला हूँ, ठीक है। उसके बाद कौन आता है बॉलिंग सेक्शन में, आपके पास ब्रेडचे, डोज और ब्रागना, ये तीनों के तीनों आपको ऑब्वियस पिक है। आपको अगर टीम में कुछ चेंजेस करना है तो चेंजेस में आपको बता चुका हूँ कौन सा प्लेयर अच्छा होगा, कौन सा प्लेयर अच्छा खेल सकते हैं मैच पे। और कैप्टन वाइस कैप्टन के चॉइस ऑब्वियसली कौन कौन है, गॉफ है, डुबलपुर है, ये सारे जो ऑलराउंडर सेक्शन में, इवन आपको जीएल का भी जो प्लेयर बताया ना, ये सारे कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस है। मेरे हिसाब से कैप्टन ऑफ गॉफ या फिर हीली, इन दोनों में से अंदर कैप्टन रखो, वाइस कैप्टन आप रोटेट करते रहो, क्योंकि गॉफ और हीली जो है ना बॉलिंग भी कर कर रही है एंड ओपनिंग पे आ रहा है, तो पॉइंट स्कोर करने का मौका ज़्यादा है। बट गॉफ या फिर चार ओवर कंप्लीट नहीं करा रही है, ये एक पॉइंट टू बी नोटेड है, ठीक है। जहाँ पे हीली और जबलपुर चार चार ओवर करके बॉलिंग किया है, तो आपको याद में रखना पड़ेगा जो ये सारे जो टिप्स मैंने दिया हो, इस टिप को आप नोट कीजिए, वीडियो को और एक बार देखिए, लाइक कर दीजिए और ग्रैंड लीग पे विन करके स्क्रीनशॉट शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं टेलीग्राम चैनल पे on line up time. Thank you for watching this video, all the best.